Hello everyone, welcome to projectswithdigambar. तो दोस्तों, लास्ट वीडियो में हमने जो है अपने प्रोजेक्ट के अंदर ओपन कमांड को बनाया था। तो आज की इस वीडियो में हम जो है उसी ओपन कमांड को मॉडिफाई करने वाले हैं। जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि कुछ विंडोज़ की एप्लीकेशंस होती है जो कि ओपन नहीं होती है डायरेक्ट ऐप का नाम डालने से। तो उस प्रॉब्लम को ओवरटेक करने के लिए हमें जो है सबसे पहले उन एप्लीकेशंस के पाथ को अपने database में सेव करना होता है और फिर वहाँ से रिट्राइव करके हमें उन्हें स्टार्ट करवाना होता है, तभी वो एप्लीकेशंस जो है डायरेक्ट कमांड से हम स्टार्ट करवा सकते हैं। तो दोस्तों, उन एप्लीकेशंस के पाथ को सेव करने के लिए हम जो है SQLite database का यूज़ करने वाले हैं। मीन्स इस प्रोजेक्ट के अंदर हम database का भी अब यूज़ कर रहे हैं, तो ये प्रोजेक्ट आप फाइनल ईयर के लिए भी यूज़ कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम करते हैं अपने कोड को। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, इस इंजन के अंदर एक फ़ाइल बनाऊँगा जिसका नाम होगा db। मीन्स ये जो होगी database की फ़ाइल होगी db.py। इसके अंदर हम जो है सारे database के कोड को राइट करेंगे। ना गाइज, अभी हमें क्या करना होगा, सबसे पहले जो है database को बनाना होगा। तो database को बनाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर बेसिकली SQLite database का हम यूज़ कर रहे हैं, तो हमें उसे पहले इंपोर्ट करना होगा। तो फिर हम इंपोर्ट कर रहे SQLite 3। ये जो database है SQLite 3, इसका जो पैकेज है ये ऑलरेडी हमारे Python के अंदर आ जाता है, ठीक है। सो मैंने इंपोर्ट यहाँ पे किया। फिर उसके बाद हम क्या करेंगे गाइज, कनेक्शन को बिल्ड करेंगे, ठीक है। सो मैं एक कॉन नाम से यहाँ पर वेरिएबल बनाऊंगा, con is equals to SQLite 3 dot connect, ठीक है। और इस कनेक्ट के अंदर हम जो है database का नाम मेंशन कर देंगे, जैसे कि हमें बनाना है jarvis dot D B, ठीक है, मीन्स database. तो अभी हम क्या करेंगे गाइज, इसे जस्ट सिंपली यहाँ से एग्जीक्यूट करेंगे तो जो हमारा database है वो हम आ, बन के यहाँ पर रेडी है, ठीक है। सो ये जो है ये हमारा database है। और गाइज अभी इस database के अंदर हमें सबसे पहले table को ऐड करना होगा, क्योंकि ये जो है ये एम्प्टी database यहाँ पर बना हुआ है। तो table को ऐड करने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना होगा, यहाँ पर कर्सर बनाना होगा। मीन्स कर्सर एक आ, ऐसा वेरिएबल होता है जिसकी मदद से हम क्वेरीज को एग्जीक्यूट करते हैं, ठीक है। सो मैं कर्सर इज इक्वल्स टू इस कनेक्शन को यहाँ पर यूज़ करूँगा, कॉन डॉट कर्सर, ठीक है। सो ये जो है कर्सर फंक्शन मैंने यहाँ पर कॉल किया और उसकी जो वैल्यूज़ है ये सारी इस कर्सर वेरिएबल में हमें मिल जाएगी, ठीक है। तो गाइज अभी जो table है उसे बनाने के लिए हमें क्वेरी को राइट करना होता है। तो वो जो क्वेरी है वो मैंने ऑलरेडी लिख के रखी है। सो आप यहाँ पर देख सकते हो कि जो क्वेरी है table बनाने की वो मैंने यहाँ पे लिखी है। इसे भी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ।
सो गाइज इस क्वेरी का जो मेन मीनिंग है वो है क्रिएट table. एक table बनाओ अगर वो एग्जिस्ट नहीं करता है अपने सिस कमांड मीन्स अपने इस database के अंदर, और उस table का नाम जो होगा वो होगा system commands means sys command. और उस table के अंदर कुछ कॉलम्स होंगे, तो उन कॉलम्स में सबसे पहला जो कॉलम है वो है हमारा आईडी, जिसका टाइप होगा इंटीजर और वो प्राइमरी की होगा। अगर गाइज आपने MySQL पढ़ी होगी database की लैंग्वेज तो आपको पता होगा कि मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। सो आपको अगर ये थोड़ा डिफिकल्ट जा रहा है तो आप MySQL का सबसे पहले वीडियो देख लो कि MySQL में टेबल्स कैसे बनाते हैं, फिर उसके बाद इंसर्ट अपडेट डिलीट ऑपरेशंस देख लो, फिर आपको मैं जो क्या बोल रहा हूँ वो बेसिकली समझ में आएगा, ठीक है, अगर आप न्यू हो गए इस फील्ड में तो। ओके, सो सिस कमांड के अंदर मैंने एक कॉलम बनाया आईडी, फिर उसके बाद नेक्स्ट कॉलम है हमारा नेम, उस एप्लीकेशन का नाम हम यहाँ पर मेंशन करेंगे जिसका पाथ हमें ऐड करना है, तो हमें नेम भी इसे इंसर्ट करना होगा इस table के अंदर। फिर उसका जो टाइप है वो है varchar, बेसिकली ये स्ट्रिंग ही होता है। और नेक्स्ट पाथ है मीन्स नेक्स्ट कॉलम है हमारा पाथ, ठीक है, और इसका जो टाइप है वो भी स्ट्रिंग है। तो एग्जीक्यूट करने के लिए हम क्या करेंगे, कर्सर डॉट एग्जीक्यूट नाम से एक फंक्शन होता है, उसे हम एग्जीक्यूट करवाएंगे और उसमें जो पैरामीटर है वो है हमारा क्वेरी। ओके, तो मैं यहाँ से जस्ट इसे एग्जीक्यूट करवाता हूँ। सो मैंने इसे एग्जीक्यूट करवाया, तो आप इसे जो है विजुअल फॉर्म में भी देख सकते हो। जस्ट आपको एक एक्सटेंशन डाउनलोड करना होगा यहाँ से, SQLite व्यूअर, ठीक है। इस एक्सटेंशन को डाउनलोड करने के बाद आप इस database को विजुअल फॉर्म में VS Code के अंदर ही देख सकते हो। सो मैं जस्ट इसे यहाँ पर क्लिक करूँगा, फिर ओपन एनीवे करूँगा और यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेना SQLite व्यूअर को, ठीक है। सो आप देख सकते हो कि हमारा जो database है वो बन के रेडी है। फिर उसके अंदर हमारे पास एक और table है जिसका नाम है सिस कमांड, और फिर उसके अंदर तीन कॉलम्स है, आईडी, नेम और पाथ। और जो आईडी है वो है प्राइमरी की, मीन्स ये जो आईडी होगी वो ऑटो इंक्रीमेंट होगी, हमें इसे मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना दोस्तों। अभी हमें क्या करना है, इस table के अंदर मीन्स इस सिस कमांड के अंदर उन वैल्यूज़ को इंसर्ट करना है जिनके हमने कॉलम बनाए, ठीक है, जैसे कि नेम और पाथ को। तो मैंने ऑलरेडी जो है इसकी कमांड लिख के रखी है, तो मैं इसे कॉपी करूँगा यहाँ से और यहाँ पर पेस्ट कर दूँगा। इस कमांड का जो मतलब है वो है insert into sys command, means इस table के अंदर insert into system command table के अंदर इन वैल्यूज़ को इंसर्ट करो। इन मतलब यहाँ पर नल मैंने मेंशन किया है क्योंकि मैंने ऑलरेडी बताया कि ये जो आईडी होती है ये यूनिक होती है और ये ऑटो इंक्रीमेंट होती है। सो इसकी जो वैल्यू है वो हमें मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। और इस डबल कोट्स के अंदर हम यहाँ पर नेम डालेंगे और फिर उसके बाद में हम पाथ को ऐड करेंगे। सो नेम को ऐड करने के लिए मैं क्या करूँगा गाइस, यहाँ पर जो एप्लीकेशन है जो ओपन नहीं होता है विंडोज़ से, जैसे कि एंड्रॉयड स्टूडियो, ये जो है ये कमांड प्रॉम्प्ट से नहीं ओपन होता है, तो मैं इसकी फाइल लोकेशन को ओपन करूँगा। ठीक है, मैंने ओपन फाइल लोकेशन किया, फिर से मैं एक बार यहाँ पर क्लिक करके ओपन फाइल लोकेशन को क्लिक करूँगा। फिर उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो बिन की पूरी लोकेशन है, मैं इसे कॉपी करता हूँ और उसके बाद इस लोकेशन को मैं यहाँ पर ऐड करूँगा और यहाँ पर हम नाम देंगे उस एप्लीकेशन का, जैसे कि एंड्रॉयड स्टूडियो। और अभी हमें क्या करना होगा, यहाँ पर डबल स्लैश लगाने होंगे और इसके बाद इस बिन के बाद हमें उस एप्लीकेशन का नाम यहाँ पर ऐड करना होगा, जो कि एप्लीकेशन का नाम है हमारा स्टूडियो 64 और ये एक ई फाइल है। ठीक है, मैं स्टूडियो 64 डॉट ई एक्स ई, ठीक है, और अब हम इस क्वेरी को एग्जीक्यूट करेंगे। एग्जीक्यूट के अंदर हमने इस क्वेरी को पास किया और ये जो कॉन डॉट कमिट फंक्शन है, बेसिकली इसका जो मीनिंग है वो है कि हम database को सेव कर रहे हैं। ओके, इस इंस्टेंस पर, मतलब ये इंसर्ट होने के बाद हमें database को सेव करना है। ठीक है, तो मैं अभी यहाँ से इसे एग्जीक्यूट करता हूँ। सो ये जो क्वेरी है ये एग्जीक्यूट हो गई है और Jarvis के अंदर मीन्स इस database के अंदर हम रिफ्रेश करते हैं तो आप देख सकते हो कि स्टूडियो, एंड्रॉयड स्टूडियो नेम और पाथ हमारा आ गया है और जो आईडी था वो भी हमें ऑटो इंक्रीमेंट करके वन मिला है। ओके, नाउ अभी हम एक बार और इसमें कुछ एप्लीकेशंस को ऐड करते हैं, जैसे कि मैं वन नोट को यहाँ पर ऐड करता हूँ। तो मैं यहाँ पर लिख दूँगा वन नोट और अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर वन नोट की जो फाइल लोकेशन है इसकी ओपन फाइल लोकेशन और फिर से एक बार ओपन फाइल लोकेशन करेंगे और ये जो फाइल लोकेशन है इसे कॉपी करेंगे और वन नोट जो है वो पूरा कैपिटल में है और ये एक एक सी फाइल है। ठीक है, सो मैं इसे यहाँ पर पेस्ट कर दूँगा और हम डबल स्लैश फिर से एक बार यहाँ पर लगा देंगे और यहाँ पर वन नोट। ठीक है, dot E X E. अभी मैं इसे सेव कर देता हूँ और एग्जीक्यूट करेंगे। सो आप देख सकते हो गाइस कि ये जो है यहाँ पर वन नोट भी हमारा आ चुका है और ये उसका पाथ। साथ ही में दोस्तों हम जो है इसमें वेब एप्लीकेशंस को भी ओपन कर सकते हैं, जैसे कि मुझे कैनवा ओपन करना है या फिर यूट्यूब डॉट कॉम को ओपन करना है, गूगल डॉट कॉम ओपन करना है, तो उन वेब ब्राउज़र्स के यू आर एल को भी हम जो है इस database में स्टोर करके उसे एक्सेस कर सकते हैं। तो मैं क्या करूँगा, एक और यहाँ पर table बनाऊँगा और ये जो इंसर्ट है इसे हमें यहाँ पर पहले कमिट करना होगा। कमिट इसलिए क्योंकि अगर मैंने इसे और एक बार एग्जीक्यूट किया, मीन्स एक, एक और बार रन किया, तो ये जो कमांड है मीन्स ये जो वन नोट है ये फिर से एक बार रिप्लिकेट होगा। रिप्लिकेट होगा मतलब यहाँ पर डुप्लीकेट हो जाएगा, इसलिए अभी हम इसे जो है कमिट कर देंगे, कमेंट कर देंगे सॉरी। तो मैं अब यहाँ पर क्या करता हूँ, एक table बनाऊँगा जिसका नाम होगा वेब कमांड्स, ठीक है। सो इस table का कोड मैंने कॉपी पेस्ट किया है यहाँ पर, आप क्वेरी को देख सकते हो, क्रिएट table सेम वही है, जस्ट नेम चेंज है और उसके बाद यहाँ पर सेम वही है पाथ और नेम। पाथ की जगह आप यहाँ पर यूआरएल भी डाल सकते हो, मैंने पाथ ही रखा है तो मैं जस्ट यहाँ पर यूआरएल कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि ये सारी यूआरएल्स है। तो अभी इसे हम एक बार एग्जीक्यूट करते हैं। सो मैंने इसे एग्जीक्यूट किया, Jarvis के अंदर में गया, फिर से एक बार मैंने यहाँ पर इसे रिफ्रेश किया, ठीक है। नाउ इस वेब कमांड के अंदर हमें फिर से जो क्वेरीज है उन्हें ऐड करना होगा, तो मैं इसे जस्ट कॉपी करूँगा और इसके नीचे पेस्ट कर देता हूँ। नाउ अभी हमें क्या करना है, इसे अनकमेंट करना है और सिस कमांड के जगह पर हमें वेब कमांड्स को ऐड करना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर वेब किया और सेम वही वैल्यूज़ है, जस्ट अभी हमें वन नोट की जगह, जैसे कि मुझे कैनवा को ओपन करना होगा तो मैं यहाँ पर कैनवा डालूंगा और यहाँ पर उसकी पूरी यूआरएल को ऐड कर दूंगा कैनवा की, ठीक है। सो कैनवा की यूआरएल के लिए मैं क्या करता हूँ, जस्ट यहाँ पर कैनवा डॉट कॉम को कॉपी करता हूँ और यहाँ पर पेस्ट कर दूँगा। सेव किया, एग्जीक्यूट किया, Jarvis के अंदर गए, रिफ्रेश किया table को, देख सकते हो कैनवा ऐड ऐड हो गया। सेम उसी तरह मैं क्या करूँगा, यूट्यूब को भी ऐड कर देता हूँ। इसे सेव किया, फिर से एक बार यहाँ से हम एग्जीक्यूट करते हैं। हम देख सकते हो कि वेब कमांड्स के अंदर रिफ्रेश मैंने किया, यूट्यूब भी ऐड हो गया, ठीक है। सो गाइस इस तरह से हमने जो है इस प्रोजेक्ट के अंदर database को बनाया, फिर उसमें जो है वैल्यूज़ को इंसर्ट किया। नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, इन वैल्यूज़ को रिट्राइव करेंगे और सिस्टम की जो एप्लीकेशंस होती है उन्हें ओपन करेंगे। साथ ही में हम जो है इस वेब एप्लीकेशंस को भी ओपन करेंगे, जस्ट ये बोल के कि Jarvis open Canva, Jarvis open YouTube या फिर Jarvis ओपन एंड्रॉयड स्टूडियो। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप चैनल पर नए हो तो इस प्लेलिस्ट को जो है आप एक्सेस कर लीजिए, ठीक है। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a good day.